तेज मंगल हो, सारे जग का तेज मंगल हो, तेज शांती रहे, सारे पिश्व मेरे तेज शांती रहे इश्वर को हम हर सुबह ये कहे के कारे शुरू करें, कि जहां पर मुझे रोकने के आवशकता है, मुझे वहां रोका जाए, मुझे वहां टोका जाए, मैं सुनने को तयार हूँ, मैं ग्रणशिल हूँ सभी को शुभेच्छा, हैपी थौट्स, तेज ग्यान फांडेशन द्वारा आयोजित, ध्यान प्रार्थना पीज बूने के लिए आप सब का स्वागत करते हैं, रोज हम सब मिलकर प्रार्थना करते हैं, ताकि हम खुद भी स्वस्त रह बाएं, और जो बीमार हैं, उन्हे भी हम अपनी प्रार्थना का बल पहुचा पाएं, तो आईए, ग्रहन शील रहते हैं, और इस प्रार्थना का लाब लेते हैं, सभी प्रार्थना करेंगे, सभी आँखे बंद करें, हे परम इश्वर, आप पुर्णता हो, आपकी पुर्णता सभी को मिले, सभी अपने अंदर पुर्णता को मैसूस करें, इस पुर्णता को मैसूस करके, लोग ऐसे आनंद में आजाएंगे, प्रेम में आजाएंगे, मौन में आजाएंगे, कि वे चाहेंगे सभी को यह मिले, यही पुर्णता की खास्यत है, सभी बुरा न सुनें, बुरा न कहें, बुरा न देखें, बुरा न सोचें, बुरा न मैसूस करें, बुरे न बनें, बलके पुरा सुनें, पुरा देखें, पुरा कहें, पुरा सोचें, पुरा मैसूस करें, और पुर्ण बनें, पुर्णता से हर काम पुर्ण होता है, समय पर होता है, बुरा मत सुनो, लोग सुनते हैं, मगर पुरा सुनो, नहीं सुनते हैं, तो पुरा ज्यान हर मनश्य को मिले, सारे मनश्य पूर्ण ज्यान प्राप्त करें, सम्पूर्ण लक्ष्य प्राप्त करें, ये प्रमात्मा आपके शुब्र प्रकाश में ऐसी कृपा भर दो, ताकि सारे जीव पुर्णता को प्राप्त करें, पूरा सुनें, पूरा महसूस करें, पूरा सोचें, ताकि हर बिमारी से मुक्त हो सकें, अधूरी सोच से, अधूर ग्यान से मानसिक बिमारियां पैदा होती हैं, वे बिमारियां समाप्त हो जाएं। कोई किसी को बुरा कहें, तो बुरा न मानें पूरा जानें, पूरा महसूस करें, जो इमोशन शरीर पर आते हैं, वे अकायम हैं, वे कुछ पल रहते हैं और वलीन होते हैं। उन्हें जानते रहें, पलायन न करें। पूरा महसूस करें, ताके वे इमोशन चले जाएं, वापस अंदर दबन जाएं। कई इमोशन भावनाओं की पड़ते हैं। लेयर्स इंसान के अंदर दबे पड़े हैं। हर लेयर से मुक्ति मिले। सभी को हर नकारात्मक इमोशन से जो दबे पड़े हैं, बिमारियां पैदा कर रहे हैं, वे समाप्त हो जाएं, वे निकल जाएं। हे परमात्मा, विश्व के हर मनिश्य को ये समाज मिले, कि वह आंशिक सत्य न देखें, पूर्ण सत्य देखें। पूर्ण सच्चाई देखें, बुराई की भी जो अच्चाई है उस अच्चाई को जानकर, बुराई से नफरत नहीं, बलके शमा साधना द्वारा सफाई करनी है। बुराई की सफाई, बिना नफरत लाए, ये सच्चाई है। लोग बुरे नहीं हैं, लोग अलग हैं, लोग गलत नहीं, अलग हैं। उन्हें सुईकार करें, सभी एक दुसरे को सुईकार करके, मिल जुल कर, आपस में रहें। प्रत्वी से सारी बिमारियां समाप्त हो जाएं, जो बुराई के पक्षमे हैं, जो पूरा सोचने नहीं देती, जो डरा देती हैं। लोग डरों से बाहर आ जाएं, खुल कर खिल कर गुलाब की तरह पूरा लाल हो जाएं, पूरुनता का आनंद सब कुम ले, सब कुम ले। ना अच्छा बनना है, ना बुरा बनना है, पूरा बनना है। तेज सफल हर मनुश्य बने, पृत्वी लक्ष प्राप्त करके पृत्वी से जाए, स्वस्तर रहकर जाए। संतुष्टी से जाए, अपने शब्दों में प्रार्थना करते रहें। अंत में तपरपन करें। ध्यान और प्रार्थना में जो बल प्राप्त हुआ है, मानसिक शांती मिली है। उसका फल सब को मिले, सबका कल्यान हो। हर जीव सुखी बने, इस भाव के साथ। सभी आंखें खुलें। आइए, सब क्रहनशील होते हैं, एक चेतना संधेश सुनने के लिए। इंटुशन आपको गाइड कर रही है। इश्वर की टुशन गाइड कर रही है। कहां हम रुकें, कहां पर आगे बढ़ें। इश्वर को हम हर सुख ये कहे के कार्य शुरू करें। कि जहां पर मुझे रोकने के आवशकता है, मुझे वहां रोका जाए, मुझे वहां टोका जाए। मैं सुनने को तयार हूँ, मैं गरनशील हूँ। तो वह मारत रशन आप और ज्यादा जल्दी ले पाओगे। तीन बार रिपीट करने के भी जरूत नहीं पड़ेगी। पहली बार में ही वह बात आप पकड़ पाओगे। कुदरत मुझे कौनसा संकेत देना चाहती है। मन की बढ़बढ बंद होनी चाहिए। मन की बढ़बढ कब बंद होती है। जब वह मतलब ही नहीं रहता। मतलब ही मन हमेशा मतलब निकालते रहता है। इसने इसा क्यूं किया उसने वैसा क्यूं किया यह इदर क्यू रखा यह वहां क्यू रखा यह सामने से गुजर गया आँख मटका कर गया मेरे को देखकर। तो आइसा क्यों किया उसने, तो आप काओ के, उसने आख क्यों मटका ही, क्योंकि उसने आख मटका ही, आइसा नाख क्यों किया, आइसा क्यों मुड कर गया, आइसा क्यों खड़ा रहा, जो भी मन बडबड करते रहता है, लोगों के बारे में, चीजों के बारे में, इसने यह यहां क्यों रखा, यह वहां क्यों रखा, इसलिए रखा, क्योंकि वहां रखा, इससे ज़्यादा और कोई मतलब नहीं है, तो जब मतलब निकालना बंद कर लोगे, तो मन की बड़बर कम हो जाएगी, और मन की बड़बड कम हो गए तो कोरे बनते गए, कोरा, इंसान, यानि व्यक्तिलेस बोड़ी, व्यक्तिलेस उनिवर्स बनाना है, तो पहले व्यक्तिलेस बोड़ी बनेगी, शरीर व्यक्तिलेस बने, ताके ईश्वर अपना कार्य जोरदार डंग से कर पाएं, सिर्फ पार् रिस्क फ्री MSY बनने के लिए कोरा बनना है, जिसके लिए मतलबी इंसान जो है, वो मतलब निकालना बंद करते, और कम से कम वहां तो मतलब न निकालें, जहां मतलब लगाकर दुख होता है, दुख होता है यानि आप इश्वर से दूर हो जाते हो, तो कहां सुन पाओगे प्रेल हो, उसके लिए कोरे बनने के लिए, इश्वर की साइन प्राप्त करने के लिए, हम सदा ये बात दियान में रखें, कि मतलब वहां तो बिलकुल नहीं लगाएंगे, जहां लगाकर दुख आता है, कॉमन सेंस का इस्तमाल जरूर करना है, मगर ऐसे मतलब निकालकर, जिससे सामने अलग को भी दुखी मिलता है, खुद को भी दुख मिलता है, वैसे मतलब निकालना बन करते हैं, ये छटा कदम था, साथवे कदम पर आपको प्रेमिट का इस्तमाल करना सेखना है, प्रार्थना और मार्ग दर्शन का सभी ने लाब लिया, आईए, यहीं पर समाप्त करते हैं, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद 18 दिसंबर 2022, महा आस्मानी शिवर, 7 और 8 जन्वरी 2030, तो इस अवसर का जरूर लाब ले, रेजिस्ट्रेशन के लिए दी गई लिंक पर क्लिक करें, अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें, अवसर कि लिए से हृploते हैं, प्रू जाद लिए से नहिते हैं, अब दॉपर लाइए, यहीं विए जानकारी के लिए लाएग, प्रू आस्पी अवसर की लिए, विए, लिए टूर्एल्यवाद, पुझाः।